पौष का महीना सूर्य देव का महीना माना जाता है। पूर्णिमा की तिथि चंद्रमा की तिथि होती है। सूर्य और चंद्रमा का ये अद्भुत संयोग केवल पौष पूर्णिमा को ही मिलता है। इस दिन सूर्य और चंद्रमा दोनों की उपासना से मनोकामनाएं पूरी होती हैं। इस दिन ग्रहों की बाधा शांत होती है और मोक्ष का वरदान भी मिलता है। इस बार पौष की पूर्णिमा 6 जनवरी को है। क्या है पूर्णिमा तिथि का महत्व? पूर्णिमा तिथि पूर्णत्व की तिथि मानी जाती है। इस तिथि को चंद्रमा संपूर्ण होता है। सूर्य और चंद्रमा समसप्तक होते हैं। इस तिथि पर जल और वातावरण में विशेष ऊर्जा आ जाती है। चंद्रमा पूर्णिमा तिथि पर पृथ्वी और जल तत्व को पूर्ण रूप से प्रभावित करता है। चंद्रमा इस तिथि के स्वामी होते हैं। इस दिन हर तरह की मानसिक समस्याओं से मुक्ति मिल सकती है। इस दिन स्नान, दान और ध्यान विशेष फलदायी होता है। पौष पूर्णिमा पर कैसे करें पूजा और स्नान? सुबह स्नान के पहले संकल्प लें। पहले जल को सिर पर लगाकर प्रणाम करें, फिर स्नान करना शुरू करें। साफ कपड़े पहने और सूर्य को अर्घ्य दें। फिर मंत्र जाप करके कुछ दान जरूर करें। इस दिन उपवास रखना बेहतर होगा। पूर्णिमा की रात्रि को चंद्रमा के समक्ष ध्यान या प्रार्थना करें। आपकी प्रार्थना स्वीकृत होगी। पौष पूर्णिमा पर किन मंत्रों का जाप करें? पहला मंत्र ओम आदित्याय नमः, दूसरा मंत्र ओम सोम सोमाय नमः, तीसरा मंत्र ओम नमो नीलकंठाय, चौथा मंत्र ओम नमो नारायणाय। पूर्णिमा के शुभ संयोग पर करें उपाय। एक, पौष पूर्णिमा की आधी रात को घी का दीपक जलाकर लक्ष्मी स्तोत्र का पाठ करें। मान्यता है कि इससे धन लाभ मिलता है। माँ लक्ष्मी पूर्णिमा तिथि के दिन ही अवतरित हुई थी, इसलिए माँ लक्ष्मी को पूर्णिमा बेहद प्रिय है। इस दिन माँ लक्ष्मी की पूजा करके उन्हें खीर का भोग लगाएं और फिर इसे सात कन्याओं में बांट दें। आपके घर में सुख समृद्धि बढ़ेगी। दो, धन प्राप्ति का एक कारगर उपाय यह है कि आप पौष पूर्णिमा के दिन ग्यारह कौड़ियों पर हल्दी लगाकर उन्हें माँ लक्ष्मी के चरणों में चढ़ाएं। फिर अगले दिन इन्हें एक लाल कपड़े में बांधकर धन स्थान पर रख दें। हर पूर्णिमा पर इन कौड़ियों की पूजा करें। आपके घर में धन की आवक तेज रहेगी।